हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में क्लास 12 के रसायन विज्ञान अभ्यास 10, अभ्यास का नाम हेलो एल्केन तथा हेलो एरीन के बारे में अध्ययन करेंगे। तो हेलो एल्केन क्या होते हैं पूरा जो है बारे में इसको बताया जा चुका है। जो है क्लोरोफार्म कैसे बनता है, एथिल ब्रोमाइड कैसे बनता है, यह सब बताया जा चुका है। यदि उस भाग का वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जा कर के उस भाग का वीडियो देख सकते हैं। आज जो हम लोग पढ़ेंगे हेलो एरीन क्या होता है और हेलो एरीन कितने प्रकार के होते हैं, आज इस वीडियो में बताया जाएगा। तो एक एक परिभाषा को आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझिएगा। जहां आपको समझ में नहीं आएगा वहां आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा। तो अब यहाँ पर हेडिंग को नोट कर लीजिए, हेलो एरीन। हेलो एरीन, हेलो माने हैलोजन और एरीन मतलब जानिएगा जो है क्या, बेंजीन। हेलो एरीन मतलब हेलो माने हैलोजन का प्रयोग करना है और ये भी बेंजीन में, किसमें, बेंजीन में प्रयोग करना है। तो हेलो एरीन क्या होते हैं, पहले इसकी परिभाषा को लिख लेंगे। एरोमेटिक, एरोमेटिक आप लोग पढ़े होंगे क्लास जो है 10 में पढ़े होंगे एरोमेटिक यौगिक। तो एरोमेटिक यौगिक में कौन आते हैं, तो आप लोग जानते होंगे एरोमेटिक में जो है बेंजीन आते हैं। तो aromatic halogen, aromatic halogen, halogen यौगिक, यौगिक जिनमें, जिनमें हैलोजन परमाणु, जिनमें हैलोजन परमाणु, हैलोजन परमाणु क्या होते हैं, एरोमेटिक रिंग से जुड़े होते हैं। एरोमेटिक, एरोमेटिक रिंग से, एरोमेटिक रिंग से क्या होते हैं, जुड़े होते हैं, रिंग से जुड़ा होता है, जुड़ा होता है, होता है, उसे क्या कहते हैं, उसे हेलो एरीन, उसे हेलो एरीन, हेलो एरीन हेलो एरीन या एरिल हैलाइड भी कहा जाता है। ध्यान दीजिए, या इसका दूसरा नाम याद रखेंगे एरिल हैलाइड। क्या कहेंगे? Aryl halide, aryl halide, halide भी कहते हैं, एरिल हैलाइड भी कहते हैं। तो कितना आसान परिभाषा है, इसे आप लोग दो बार पढ़ेंगे तो परिभाषा क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। तो कैसे बोलेंगे? एरोमेटिक हैलोजन यौगिक जिनमें हैलोजन परमाणु, ध्यान देंगे कौन सा परमाणु, हैलोजन परमाणु एरोमेटिक रिंग से क्या होता है, जुड़ा होता है, उसे हेलो एरिन या एरिल हैलाइड भी कहते हैं। अब यहाँ पर एरोमेटिक जो है यौगिक में क्या हम लोग पढ़ेंगे, बेंजीन। अब बेंजीन की संरचना यहाँ बनाएंगे। बेंजीन की संरचना जो है कैसे बनेगा यहाँ देख लीजिए, ये बेंजीन की संरचना है। और बेंजीन का सूत्र यदि आप नहीं जानते हैं तो याद रखिएगा सी सिक्स एच सिक्स होता है। क्या होता है? सी सिक्स एच सिक्स होता है। तो यह है बेंजीन। क्या हो गया? बेंजीन। अब ये बेंजीन में जो है क्या जुटेगा? हैलोजन। जब बेंजीन में हैलोजन जुटता है उसको क्या कहते हैं? हेलो एरिन कहा जाता है। या आपको यहाँ परिभाषा एक लिख सकते हैं कि बेंजीन में हैलोजन परमाणु जुड़ जाए उसे क्या कहते हैं? हेलो एरिन कहा जाता है। क्या कहता है? हेलो एरिन कहते हैं। जैसे यहाँ पर अगर यहाँ सी एल जुट जाए, यहाँ पे लिखते हैं सी एल, तो सी एल क्या है? हैलोजन है। क्लोरो ब्रोमो आयोडो आयोडीन जो है, नाम सुने होंगे, क्लोरो मतलब क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, ये तीन जो ऐसे परमाणु हैं उसको क्या कहा जाता है? हैलोजन में इसको रखा गया है। तो ये सी एल है, तो यहाँ पर सी एल जो है ये क्या है? हैलोजन है। तो यहाँ पर बेंजीन में क्या है? यहाँ पर जुटा है। ऊपर देखेंगे यहाँ पर एक नंबर पे जुटा गया। अगर इसका नाम पूछा जाए तो इसका क्या नाम है, तो आप इसका नाम लिख सकते हैं क्लोरोबेंजीन। क्या नाम रख सकते हैं? क्लोरोबेंजीन उसका नाम है। तो लिखेंगे यहाँ पर क्लोरोबेंजीन, तो इसका नाम भी लिखते चलिएगा। तो इसमें क्या जुटा है? तो बेंजीन में जो है हैलोजन परमाणु क्या है? जुड़ा हुआ है। अगर दूसरा हम इसका एग्जाम्पल बनाते हैं, एग्जाम्पल को ध्यान से समझिएगा, क्योंकि जब एग्जाम्पल आप लोग को याद रहेगा तो आगे चल के जो है इसका प्रयोगशाला विधि पढ़ेंगे तो आप लोग को अच्छे से क्या होगा, समझ में आ जाएगा। तो ध्यान देंगे। अब यहाँ पर देखेंगे, अब यहाँ पर जो है देखेंगे, यहाँ पर जो है सी एल जुटा हुआ है। पहले यहाँ जुटा था और पहले यहाँ पर जुटा था और अब यहाँ पे देखिए जुट गया। अब इसका नाम क्या है? तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, इसका नाम जो है, इसको जो है आर्थो बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आर्थो बोलते हैं। इसका मेटा बोलते हैं, इसको पैरा बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? आर्थो, इसको मेटा और इसको पैरा। ध्यान देंगे। तो यहाँ पर जो है सीएल किस स्थान पर है? तो यह किस पे स्थान है? मेटा के स्थान पे। क्या है? मे आर तो यह जो सी एल जो है ओ, ओ इसको ओ बोला मैंने आर्थो बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे? मेटा, यम बोलते हैं, और इसको क्या बोलेंगे? पैरा बोलते हैं। तो इसका नाम अगर लिखना चाहते हैं तो यहाँ पर देखेंगे यह पहले नंबर पर है और यह दूसरे नंबर पर है, तो इसको लिख सकते हैं पहले नंबर पर है और किस पे है? दूसरे नंबर पे है। और इसका क्या है? दो है, तो दो मतलब दो को डाई बोलते हैं, क्या बोलते हैं? डाई हो जाएगा। तो लिखेंगे एक कामा दो डाई हो गया, डाई से क्लोरो है, क्लोरीन है तो इसलिए बोलेंगे क्लोरो, और क्या हो जाएगा? बेंजीन। तो इसका नाम हो जाएगा क्लो एक दो और डाई क्लोरोबेंजीन। एक दो का मतलब क्या है? मतलब पहले स्थान पर और ये दूसरे स्थान पर, इसलिए इसका एक कहेंगे और इसको दो बोलेंगे, तो एक दो डाई क्लोरोबेंजीन। इसको अगर छोटा सा नाम याद रखना चाहेंगे तो एक दो नौ बोल करके इसको क्या लिख सकते हैं? ओ, ओन हो जाएगा। ओ का नाम क्या है? आर्थो, क्या बोलेंगे? आर्थो हो जाएगा। और ये बोलेंगे डाई, क्या बोलेंगे? डाई, और यहाँ बोलेंगे क्लोरो, और क्या बनेगा? क्लो डाई क्लोरो बेंजीन। बहुत आसान नाम है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना, आपको नाम क्या होगा याद हो जाएगा। तो यहाँ पर एक दो डाई क्लोरोबेंजीन कह सकते हैं या ओ माने आर्थो डाई क्लोरोबेंजीन कह सकते हैं। अगर तीसरा हम देखते हैं, तीसरा को ध्यान देंगे। अब अब यहाँ बेंजीन तीसरा बनाएंगे तो आप सभी विद्यार्थी से जरूर बनाते चलिए अपने कॉपी में। अब यहाँ पर इसका नाम बताना है, जैसे ऊपर यहाँ पर सी एल है, क्या है? सी एल है, और यहाँ पर सी एल जुटा हुआ है। तो अब ध्यान दीजिए, पहले सी एल किस किस नंबर पे था? दूसरे नंबर पे था। अब सी एल किस नंबर पे आ गया? तीसरे नंबर पे आ गया। तो इसको कैसे पढ़ेंगे? इसको कहेंगे एक, एक नंबर पर है और किस नंबर पर है? तीन, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर पर है, तो एक कामा तीन हो जाएगा। और क्या लिखेंगे यहाँ पर? डाई, क्या लिखेंगे? डाई क्लोरो बेंजीन। डाई क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि दो है इसलिए डाई लिखेंगे, डाई क्लोरो बेंजीन, डाई क्लोरो क्या हो जाएगा? बेंजीन हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसे यहाँ पर एक नंबर पर है और यहाँ दो तीन, तीसरे नंबर पर लटका हुआ है, तो इसलिए एक कामा तीन लिख करके या डाई क्लोरो बेंजीन। इसको छोटा सा अगर नाम लिखना चाहेंगे तो यम, यम का मतलब मेटा, क्या कहेंगे? मेटा हो जाएगा। और यहाँ लिखेंगे डाई क्लोरो बेंजीन, डाई क्लोरो क्या हो जाएगा? बेंजीन हो जाएगा, डाई क्लोरो बेंजीन। अब अगला जो लिखेंगे, अगला जो हमारा जो बनेगा, अगला क्या बनेगा? तो अब यहाँ से जो है फिर से पुनः बेंजीन बनाएंगे, बेंजीन बन जाएगा। बेंजीन बनने के बाद से जो है यहाँ पर, अब यहाँ पर सी एल लटका हुआ है, सी एल यहाँ पर है और नीचे जो है सी एल लटका हुआ है। तो अब बताइए सी एल किस स्थान पर है? तो यहाँ पहले स्थान पर है, ये दूसरा, तीसरा, चौथे स्थान पर है। इसको कैसे लिखेंगे? एक कामा चार, एक कामा चार हो जाएगा। और क्या लिखेंगे? डाई, एक कामा चार डाई क्लोरो, क्या डाई क्लोरो बेंजीन। डाई क्लोरो क्या हो गया? बेंजीन। और इसको छोटा में अगर नाम याद रखना चाहेंगे तो क्या लिखेंगे? पी। पी का मतलब क्या होगा? पैरा। और यहाँ लिखेंगे डाई क्लोरो बेंजीन। तो समझ में आ रहा होगा, बहुत आसान है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, आपको क्या होगा, याद हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए एक नंबर, यहाँ एक नंबर बोलेंगे, यहाँ से यहाँ एक कामा दो है तो यहाँ पे जो रहेगा यहाँ पर इसको क्या बोल देते हैं? आर्थो। आर्थो, इसको क्या बोलेंगे? इसको कहेंगे मेटा, इसको क्या बोलेंगे? आपका मेटा के बाद से जो है पैरा, क्या बोलेंगे? पैरा। तो इसे जो है आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट कर लीजिए। तो अब हम लोग पढ़ेंगे क्लोरोबेंजीन जो है, क्लोरोबेंजीन कैसे बनता है। यदि और भी इसका बनाना चाहते हैं तो इसका और भी बना सकते हैं, कैसे बना सकते हैं, और भी आगे बढ़ाना चाहते हैं तो एक और बना लीजिए समझने के लिए। जैसे मान लीजिए अब यहाँ पर जो है ऐसे एक बेंजीन बनाते हैं और बेंजीन बनाने के बाद से जो है सी एल, मान लीजिए यहाँ सी एल लटका हुआ है, इसका नाम क्या है? सी एल, सी एल। और यहाँ पर जो है यह किस नंबर पर है देख लीजिए, दूसरे नंबर पर है। और यहाँ पे जो है यह जो है यहाँ पर सी एल लटका हुआ है और यहाँ पर एन ओ टू है, क्या है? एन ओ टू है। तो अब इसका अगर नाम लिखना चाहते हैं तो इसका नाम कैसे लिखेंगे? तो सी एल देखिए कहाँ पर है, तो दूसरे नंबर पर है, तो लिखेंगे यहाँ पर इसका नाम होगा दो, और दो हो गया तीन चार पाँचवें पर लिखेंगे दो कामा पाँच, दो कामा पाँच मतलब दूसरे नंबर पर है और एक पाँचवें नंबर पर है। और यहाँ का लिखेंगे डाई, क्या हो जाएगा? डाई हो जाएगा। डाई के बाद से क्या हो जाएगा? क्लोरो, क्योंकि दो क्लोरो है इसमें डाई क्लोरो हो गया। और डाई क्लोरो होने के बाद से अब N O two, N O two का नाम क्या है? नाइट्रो, क्या बोलेंगे? नाइट्रो। और नाइट्रो के बाद से क्या है, किस पे लटका हुआ है? तो सब बेंजीन पर है। तो लास्ट में क्या लिखेंगे? बेंजीन। तो क्या बनेगा? दो कामा पाँच डाई क्लोरो नाइट्रो बेंजीन। तो समझ में आ गया कैसे इसका नाम लिखना है। अगर दो है तो डाई बोलेंगे, तीन है तो ट्राई बोलते हैं। तो यहाँ सी एल दो है इसलिए इसको डाई बोला जाएगा। और एन ओ टू है कि एन ओ टू का नाम क्या है? नाइट्रो है। और किस पे लटका हुआ है, तो किस पे बना हुआ है? बेंजीन पर, इसलिए लास्ट में क्या लिखेंगे? बेंजीन। तो अब हम लोग पढ़ेंगे क्लोरोबेंजीन कैसे बनाया जाता है, इसकी प्रयोगशाला विधि क्या है। तो यहाँ लिखेंगे क्लोरोबेंजीन। तो क्लोरोबेंजीन बनाने की विधि, बनाने की विधि कैसे बनेगा, क्लोरोबेंजीन कैसे बनता है, अब इसके बारे में भी समझ लेते हैं। क्लोरोबेंजीन बनाने की क्या विधि है, कैसे इसको बनाया जाता है। तो लिख सकते हैं क्लोरोबेंजीन बनाने के लिए। और क्लोरोबेंजीन का सूत्र क्या था, अभी ऊपर बनाया गया था, क्लोरोबेंजीन कैसे बना था। तो यहाँ लिखेंगे बनाने की विधि, हेडिंग डाल लीजिए। बनाने की विधि होने के बाद से तो लिखेंगे प्रयोगशाला में, क्या लिखेंगे? प्रयोगशाला में, प्रयोगशाला में क्लोरोबेंजीन, क्लोरो बेंजीन, प्रयोगशाला में जो है क्लोरो बेंजीन, बेंजीन बनाने के लिए, को बनाने के लिए, को बनाने के लिए, बनाने के लिए अब किसका किसका प्रयोग करेंगे? तो प्रयोगशाला में जो क्लोरोबेंजीन जब बनाया जाता है तो एनिलीन, ध्यान दीजिएगा किसको, एनिलीन, एनिलीन, एनिलीन को, एनिलीन, एनी, एनिलीन को जीरो डिग्री सेल्सियस से, से पाँच डिग्री सेल्सियस, पाँच डिग्री सेल्सियस ताप पर, ताप पर सोडियम नाइट्राइट, क्या लिखेंगे यहाँ पर, sodium, sodium nitride, sodium nitride. अगर सोडियम नाइट्राइट का सूत्र लिखना चाहते हैं तो यहाँ लिख सकते हैं N A, N A N O two, sodium nitride, N A N O two तथा, तथा तथा S C L, S C L, H C L के मिश्रण, एच सी एल का नाम क्या है, हाइड्रोजन क्लोराइड इसको बोलते हैं। एच सी एल के मिश्रण, मिश्रण की क्रिया कराने पर, मिश्रण की क्रिया कराने पर, क्रिया कराने पर, कराने पर क्या होता है, कराने पर, कराने पर बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड प्राप्त होता है। क्या बनता है, benzene, benzene di, benzene di azonium, azonium प्राप्त होता है, एजोनियम प्राप्त होता है, प्राप्त होता है। तो बेंजीन बनाने के लिए सबसे पहले जो है बेंजीन डाई एजोनियम प्राप्त होगा। अब यह जो बेंजीन डाई एजोनियम जब प्राप्त हो जाएगा तो अब उससे क्रिया कराया जाएगा तो सेकंड में, सेकंड रिएक्शन में जा कर के क्लोरोबेंजीन बनेगा। तो पहले इसके बारे में पूरा समझ लेते हैं। जैसे यहाँ पर C six, C six H five, C six H five N H two, ये किसका सूत्र है? तो एनिलीन, एलिन, एनिलीन का सूत्र है। और यहाँ पे जो है किससे क्रिया करेगा? तो यहाँ पर जीरो से लेकर के पाँच डिग्री सेल्सियस पे क्या करेगा? क्रिया करेगा। और किसके साथ क्रिया करेगा? तो सोडियम नाइट्राइट। सोडियम नाइट्राइट का सूत्र क्या है? N A N O two. अब यह इसको जो है और यहाँ पर जो है एच सी एल के मिश्रण, एच सी एल मतलब यहाँ पर टू एच सी एल को लेकर के जब यहाँ गर्म करेंगे कितने डिग्री पर, जीरो से लेकर के कहाँ तक, पाँच डिग्री सेल्सियस पर जब गर्म करेंगे तो क्या बनेगा? तो यहाँ बनेगा C six H five, C six H five N two, N two और बनेगा यहाँ पर सी एल बन जाएगा plus two H two O बन जाएगा प्लस एन ए सी एल बनेगा। तो इतना चीज़ बनने के बाद से जो है तो इसका क्या नाम है? एनिलीन है। और इसका नाम क्या है? सोडियम नाइट्राइड है। और इसका नाम क्या है? एच सी एल है। और इसको जीरो से लेकर के पाँच डिग्री सेल्सियस पे क्या किया गया है? गर्म किया गया है। तो क्या बना है? बेंजीन डाई एजोनियम प्राप्त हुआ है। अब ये जो है बेंजीन डाई एजोनियम जो है अब इसको क्रिया कराया जाएगा। और कैसे क्रिया होगा? तो पहले इस रिएक्शन को पहले आपसे विद्यार्थी पहले क्या कीजिए, अपने कॉपी में क्या कीजिए, इसे नोट जरूर कर लीजिए। तो अब यहाँ सेकंड में जब होगा तो यहाँ लिखेंगे बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड को क्यूप्रस क्लोराइड और एच सी एल के उपस्थित में जब गर्म करते हैं तो क्लोरोबेंजीन बनता है। अब यहाँ पर जो है नीचे लिखेंगे, अब यहाँ पर लिखना चाहे तो लिख लीजिएगा कि बेंजीन, क्या लिखेंगे? Benzene, benzene di, benzene di, di azonium, azonium, benzene di azonium, azonium chloride, chloride. इसका नाम अगर थोड़ा सा और बढ़ा दीजिएगा, यहाँ क्लोराइड लिख लीजिएगा, क्लोराइड, क्लोराइड। इसका नाम क्या है? C six H five N two C L. इसका नाम क्या है? Di azonium, benzene di azonium chloride, यानी कि बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड को, को cuprous, cuprous chloride, cuprous chloride, cuprous chloride और एच सी एल क्या कहेंगे, और एच सी एल माने हाइड्रोक्लोरिक अम्ल इसको बोला जाएगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की उपस्थित में, उपस्थित में उपस्थित में गर्म कर, गर्म करने पर, उपस्थित में गर्म करने पर क्या बनेगा? क्लोरो, क्लोरोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन बनता है, क्लोरोबेंजीन बनता है, बेंजीन बनता है। तो अब यहाँ पर जो है अब इसका रिएक्शन को बना लेंगे। तो पहले आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, इसे नोट जरूर करते चलिए, जिससे आपका एक नोट्स भी क्या होगा, बनता रहेगा। तो अब यहाँ रिएक्शन को लिख लिया जाए, C six H five N two C L. अब यह जो है इसको गर्म करेंगे, किसके उपस्थित में? Cuprous chloride, C U C L या एच सी एल के उपस्थित में क्या करेंगे, गर्म करेंगे। तो यहाँ क्या बनेगा, C six H five C L, इसका नाम क्या है, क्लोरोबेंजीन नाम है, प्लस जो है नाइट्रोजन गैस बनेगा। तो यहाँ पर जो है दो रिएक्शन को जब लिखेंगे, दोनों रिएक्शन को जब लिखा जाएगा तभी जाकर के क्लोरोबेंजीन का जो है रिएक्शन क्या होगा, पूरा होगा। तो यहाँ सब सबसे पहले ध्यान देंगे, पहले क्या बना, एनिलीन को सोडियम नाइट्रा नाइट्राइड और एच सी एल के उपस्थित में जीरो से पाँच डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे तो यह बनेगा बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड बनेगा। अब ये बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड को जो है क्यूप्रस क्लोराइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के उपस्थित में जब इसको गर्म करेंगे तो यह क्लोरोबेंजीन बना। क्लोरोबेंजीन का सूत्र क्या होता है, C six H five C L होता है। और इसके साथ जो है कौन सा गैस बाहर निकलेगा, नाइट्रोजन गैस जो है बाहर निकल जाएगा। तो समझ में आ गया होगा कि इसमें कैसे जो है इसको बनाया गया प्रयोगशाला विधि। तो कल हम लोग पढ़ेंगे इसके भौतिक गुण, रासायनिक गुण और इसका उपयोग कहाँ किया जाता है, कल के वीडियो में बताया जाएगा। तो आज का वीडियो कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर यदि पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।